हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan Depot में। मैं संदीप चौधरी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ASI LDC exam CISF जो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है उसका डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम जो निकलता है और उसकी लेटेस्ट वैकेंसी आई है अभी LDCE 2020 की 690 वैकेंसी हैं दोस्तों। तो उसके बारे में आज हम बात करते हैं। हालांकि अभी जो LDCE 2019 का एग्ज़ाम है वो अभी हुआ नहीं है, एक बार हुआ था और उसके बाद उसको कैंसिल कर दिया गया था। दोबारा कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से ये एग्ज़ाम नहीं हो पाया, तो वो भी उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम जो आपको ले, लिए चलते हैं सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो चलिए दोस्तों, तो आपके सामने है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट। जैसा कि आप देख रहे हैं ये है यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो इसके अभी हम होम पेज पर हैं, अभी हम रिक्रूटमेंट पेज पर चलते हैं। ये आप देख रहे होंगे राइट साइड में इसका रिक्रूटमेंट पेज है यहाँ पर, ठीक है। तो इसको अब हम ओपन कर लेते हैं। तो ये ओपन हो गया है अभी इसका पेज। और ये देखिए अभी थर्टी फर्स्ट को एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो इस नोटिफिकेशन के बारे में अभी हम चर्चा करते हैं। देखिए ये थर्टी ये थर्टी फर्स्ट को जारी किया गया है, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है ये है LDCE exam 2020। तो इसको 2020 में ही पब्लिश करना ज़रूरी था, इसलिए दोस्तों इसको थर्टी फर्स्ट में ही निकाला गया है। जो LDCE exam 2019 की अगर हम बात करें, जिसमें दोस्तों बहुत ज़्यादा वैकेंसी थी, 1314 वैकेंसी थी, जिसमें जिसका एग्ज़ाम फरवरी 2019 में हुआ था, जो बाद में कैंसिल कर दिया गया था। उसके एग्ज़ाम, उसका एग्ज़ाम भी बहुत ही जल्दी होने वाला है, ठीक है। तो इस बार चूँकि वैकेंसियाँ कम हैं, लेकिन बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाइए, मैं आपको बहुत अच्छे से LDCE exam की तैयारी कराने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो इसमें ये देख लीजिए कि दोस्तों इसमें ओपन से कोई भी फॉर्म नहीं भर सकता है। इसमें वे ही कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे जो ऑलरेडी CISF में पहले सर्विस कर रहे हैं। जो मेरे भाई CISF में कांस्टेबल या कांस्टेबल ट्रेड्समैन या हेड कांस्टेबल की जॉब कर रहे हैं, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के पद पर चयनित हो सकते हैं डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम के द्वारा। LDC जो होता है वो होता है लिमिटेड डिपार्टमेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए ये हेडक्वार्टर से आया और सभी IG Nisha zonal plants RTC सभी डीआईजी को, यूनिट कमांडर को भेजा गया। इसमें दोस्तों ये दिया हुआ recruitment of assistant sub inspector executive वाला through LDC for the year of 2020 ठीक है। तो ये जो एग्ज़ाम है दोस्तों ये 2020 के लिए है। ये जो वैकेंसियाँ हैं जो पर ईयर हमारी आनी थी 2020 में वो हैं ये, ठीक है। ये छः आप देख रहे हैं 690 वैकेंसियाँ हैं इसमें, ठीक है। इसमें जो 690 वैकेंसियों में जो है 536 वैकेंसी अनरिजर्व्ड की हैं। शेड्यूल कास्ट की जो एससी कैटेगरी होती है उसकी 103 है और एससी कैटेगरी की इक्यावन है। ओबीसी कैटेगरी की इसमें वैकेंसी नहीं है। ओबीसी को आपको अनरिजर्व में यानी जनरल में ही फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ठीक है। तो और एक और बात इसमें बताई गई है, देखो ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यही मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला था, क्योंकि देखिए 2019 के एग्जाम में 1300 प्लस वैकेंसी, ठीक है दोस्तों, और 2020 में मात्र 600 या इसको 700 मान लीजिए आप। तो इन्होंने ये जो लास्ट में बताया हुआ, हाउएवर वैकेंसीज में इंक्रीज और decrease at the time of final selection, तो ये वैकेंसियाँ श्योरली मैं आपको बताता हूँ, ये वैकेंसियाँ श्योरली बढ़ने वाली हैं, ठीक है। तो ये जो लिमिटेड डिपार्टमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम है इसके बारे में हम चर्चा करते हैं आगे। ये जो दिया हुआ है आप देख लीजिए, only head constable GD, constable GD और कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए हैं, who have completed five year regular, जिन्होंने सर्विस कर ली है, ठीक है, और including period of basic training, ठीक है, पाँच साल की ट्रेनिंग, पाँच साल की सर्विस होनी चाहिए ट्रेनिंग के साथ में, ठीक है, और वो कब तक है, एक आठ दो हज़ार बीस तक है, ठीक है ना दोस्तों। इसका यहाँ पे ये भी देख लीजिए, those who have been appointed in the force on the before of thirty first July two thousand fifteen, यानी 2015 31 जुलाई से जो भी पहले अपॉइंटेड अपॉइंट हुए हैं वो सभी दोस्त, वो सभी मेरे भाई जो अभी सिपाही या प्रधान आरक्षक के पद पर तैनात है वो इसमें भर सकते हैं, ठीक है। ये आगे आप पढ़ लीजिएगा, मैं इसको अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा या नीचे लिंक में भी इसका जो है वो दे दूंगा, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। इसमें अलग-अलग आपको जो भी रेस्पेक्टिव एप्लीकेशन रिसीविंग है उनके अलग-अलग जोनल डीआईजी बनाए हुए हैं, ये सभी उनकी दिए हुए हैं कि कौन कहाँ पे आपका फॉर्म भेजेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है दोस्तों, इसमें आप ऑनलाइन फॉर्म फिल नहीं कर सकते, इसमें ऑफलाइन फॉर्म ही फिल करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ऑफलाइन फॉर्म फिल करना है इसमें यूनिट कमांडर के द्वारा, ठीक है, यूनिट कमांडर के द्वारा इस की साइन से इसमें आपको ऑफलाइन फॉर्म फिल करने पड़ेंगे। और जो भी आपके रेस्पेक्टिव ये डीआईजी दिए हुए हैं जोनल वाले, इनको आपको ये फॉर्म भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आप देख लीजिएगा, जैसे हम बात करें अगर Force headquarter New Delhi, ADG north, ADG O APS, ये सभी कहाँ भेजेंगे? ये सभी DIG north zone first Mahipalpur New Delhi को अपना फॉर्म जो है भेजेंगे, ठीक है। इसी तरीके से आगे ये दिए हुए हैं पूरे जो वेस्ट सेक्टर में हैं, वेस्ट सेक्टर वाले, ये जो मुंबई वाले हैं, बड़वा वाले हैं, ये डीआईजी मुंबई को भेजेंगे, ठीक है। डीआईजी एनसीआर को ये सभी भेजेंगे, ठीक है। इसी तरीके से आगे हैं ये सभी। तो आप जो भी जिस भी रेस्पेक्टिव यूनिट के हैं, जिस भी आप जहाँ भी जिसके भी अंडर आते हैं, उसी प्रकार से आप इनको भेज दीजिएगा, ठीक है। ये आप उनको भेज दीजिएगा, दिए हुए हैं ये। इसके आगे इम्पोर्टेंट जो है वो इन्फॉर्मेशन है ये, no application will be sent to recruitment branch. Recruitment branch को कोई नहीं भेजेगा। और इसमें स्पेशली जो किसी भी यूनिट के यूनिट कमांडर है उनको इंश्योर करने के लिए बोला गया है कि वो इंश्योर करें कि that's personnel on the election duty, temporary duty, attachment duty should be inform well in time. यानी जो भी बंदे इलेक्शन ड्यूटी में, टेम्परेरी ड्यूटी में, अटैचमेंट ड्यूटी में कहीं पर भी गए हैं, यूनिट कमांडर इंश्योर करेंगे कि इसके बारे में उनको जो है जल्दी से इन्फॉर्म कर दिया जाए, ठीक है ना। तो ये है आगे इसमें आपका जो है जो एलिजिबिलिटी है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। जैसे सर्विस एलिजिबिलिटी क्या है, candidate should have complete five year of regular service including basic training, जो मैंने अभी पहले आपको बताया था कि पाँच साल सर्विस होनी चाहिए भाई, ठीक है दोस्तों, पाँच साल सर्विस होनी चाहिए आपकी। इकतीस जुलाई 2015 से पहले जो भी भाई भर्ती हुए हैं, जिनका अपॉइंट जो अपॉइंट हुए हैं थर्टी फर्स्ट जुलाई 2015 से, वो इसमें भर सकते हैं फॉर्म, ठीक है। अच्छा, एज लिमिट क्या है? एज लिमिट है पैंतीस साल, पैंतीस साल से ऊपर नहीं होना चाहिए। यानी इन्होंने दिया हुआ he she must have been born not earlier than two आठ एट्टी फाइव, ठीक है, एट्टी फाइव से पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है। और बाकी आप देख लीजिए जो रिलैक्सेशन दिया हुआ है एस सी एस टी भाइयों को पाँच साल का, ठीक है। No age relaxation is applicable for OBC candidate, ठीक है। क्यों? क्योंकि no vacancy is reserve for OBC category. OBC category के लिए वैकेंसी नहीं है तो ओबीसी कैटेगरी के लिए रिलैक्सेशन भी नहीं होगा। और देख लीजिए लास्ट में OBC candidate can apply as general candidate, उनको ट्रीटेड किया जाएगा, उनको ट्रीट किया जाएगा जनरल कैटेगरी में, यानी अनरिजर्व कैटेगरी की में उनको ट्रीट किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप सभी जानते हैं, ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है, रिकॉर्ड भी आपका क्लीन होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। The candidate must have good और above good A C R for last पाँच ईयर। लास्ट के पाँच साल में आपको क्या है, पाँच, लास्ट के पाँच साल का आपका जो ए सी आर है दोस्तों वो क्या होना चाहिए, वो गुड या वेरी गुड से अबव होना चाहिए, ठीक है।
चलिए, और कोई भी जो है अनब्लेमिश्ड सर्विस रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, मतलब कोई भी पनिशमेंट आपको नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये अभी हाइट वगैरह आप देख लीजिएगा नोटिफिकेशन में, जो एसएससी निकालती है अपना सीएपीएफ से, उसकी तरह ही है इसमें सेम। जैसे आप 170 हाइट होनी चाहिए, फीमेल के लिए 157 होने चाहिए। जो ये कुछ स्पेशल बंदे हैं जैसे गोर जो गढ़वालीज हैं, कुमाऊँ हैं, डोरगाज हैं, इनके लिए 165 और 155 फीमेल्स के लिए। जो शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं उनके लिए 162.5, इनकी 154। देखिए ये आप सभी समझ लीजिएगा क्योंकि ये नॉर्मल है, इसको आप देख लीजिएगा, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, हम अदर किसी इस इन पर बात करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए केवल can no number of chance applicable of complete in the LDC, three chance only, तो तीन चांस है दोस्तों आपके पास, ठीक है, तीन चांस मिलेंगे आपको। अब आप ये देख लीजिए दोस्तों, 2019 का भी एग्ज़ाम आपको देना है, 2020 का भी देना है। तो मैं तो ये कहता हूँ कि आप 19 और 20 में से ही आप अपनी सीट को पक्का कर लीजिए, आप मेरे साथ जुड़े रहिए। मैं एक स्पेशल कोर्स लेकर आ रहा हूँ आप सभी के लिए, ठीक है। आप सभी की चॉइस थी, कई भाइयों ने मुझे बोला कि आप एक कोर्स लेकर आइए, तो मैं कोर्स लेकर आ रहा हूँ, उस कोर्स की भी हम चर्चा करेंगे बाद में। तो ये कह रहे हैं कि one chance will be conducted for those candidate who have attend the written exam, यानी एक बार जो रिटन एग्जाम में बैठ चुके हैं उनका एक चांस जो है काउंट होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, ये पैरा दिया हुआ अलग। सिलेक्शन प्रोसीजर देखिए, सिलेक्शन प्रोसीजर में जो आपका स्टेज वन है वो सर्विस रिकॉर्ड आपका देखा जाएगा, ठीक है। सर्विस रिकॉर्ड में आपका एसीआर देखा जाएगा, आपका ये देखा जाएगा कि जब आप कांस्टेबल के पद पर तैनात हुए थे तो क्या डॉक्यूमेंट्स थे, अभी आपने जो ग्रेजुएशन के डॉक्यूमेंट्स हैं वो सभी फुलफिल किए हैं या नहीं किए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं स्टेज टू की। स्टेज टू में दोस्तों रिटन एग्जाम होगा आपका, ठीक है, रिटन एग्जाम होगा। और रिटन एग्जाम ये जो दिया हुआ है इस तरीके से होगा, इसमें आपको साढ़े तीन घंटे मिलेंगे, ठीक है, साढ़े तीन घंटे मिलेंगे, ठीक है, साढ़े तीन घंटे मिलेंगे। और साढ़े तीन घंटे में आपको जो ये 200 मार्क्स लेकर आने हैं और इसमें ये 200 क्वेश्चन होंगे 50-50 मार्क के। General intelligence and reasoning, general awareness and professional knowledge, numerical ability और कॉम्प्रिहेंशन एंड कम्युनिकेशन स्किल, ठीक है। आप इनकी चिंता मत कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, देखिए, it will be necessary for each candidate to secure at least 45 marks in each part and 55 in aggregate, ठीक है। तो आपको 50% कम से कम लेकर आने हैं, ठीक है, 50% होने चाहिए। 5% का रिलैक्सेशन है किन के लिए, एससी और एसटी भाइयों के लिए। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड आपका टेस्ट होगा, ठीक है। उसके बाद जो है स्टेज फोर में आपका पीईटी होगा। पीईटी में पीईटी कोई इतना टफ नहीं है दोस्तों, क्योंकि आप पहले ही सर्विस कर चुके हैं और फिजिकल स्टैंडर्ड भी आप चूँकि पूरा फुलफिल करके आए हैं कांस्टेबल की जॉब के लिए, तो वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। आपको मेन आपका ध्यान होना चाहिए एग्ज़ाम पर, ठीक है। तो ये देख लीजिए 1.6 की रेस है 6 मिनट 30 सेकंड में, इजी हो जाती है।
फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 800 मीटर की रेस है चार मिनट में। आ गया और भी ये दिए हुए हैं, सौ मीटर की रेस है, हाई जंप है, लॉन्ग जंप है, शॉर्ट पुट अप है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा स्टेज फाइव में, स्टेज फाइव में आपका होगा मेडिकल एग्जामिनेशन। अब मेडिकल एग्जामिनेशन में भी कोई इतनी बड़ी बात नहीं है दोस्तों, क्यों? क्योंकि आप ऑलरेडी पहले ही फुल फिल जो भी आपका कांस्टेबल का क्राइटेरिया वो फुल फिल करके आए हैं। तो ये इस तरीके से है प्रोसीजर और आपका जो है फाइनल सिलेक्शन होगा उसके बाद, ठीक है। तो फाइनल सिलेक्शन तभी होगा जब आप अच्छे से एग्जाम को करेंगे। लास्ट डेट जो है वो जो एप्लीकेशन सबमिशन की वो है पाँच फरवरी, तो पाँच दो दो हज़ार बीस तक दोस्तों आपको ये फाइनल आपका होना चाहिए, ठीक है। पाँच दो दो हज़ार बीस तक डी वो डीआईजी को पहुंचने चाहिए, ये दिया हुआ है। देखो यहाँ पे last date of receipt, last date of receipt of the above application by the respective DIG application receiving centre as mention in the para two में जो भी दिए हुए हैं, अबव सेल बारह जो है बारह तक पहुंच जाने चाहिए, ठीक है। The unit commander, the unit commander will forwarding the application, ठीक है दोस्तों। The unit commander while forwarding the application will ensure that the following document are duly attested by a gazetted officer, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद ये सर्टिफिकेट एस सी एस टी के आपका मैट्रिकुलेशन वगैरह ये सभी ये देख लीजिएगा, आपको ये सभी डेट दी हुई हैं, इस पर ध्यान रखना है। देखिए जो एप्लीकेशन की लास्ट डेट है वो पाँच फरवरी दी हुई है। लास्ट डेट जो रिसिप्ट की है जो आपके रेस्पेक्टिव डीआईजी हैं उनके लिए है बारह बारह दो की, और जो भी चेकिंग होंगे ये आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह सर्विस रिकॉर्ड ये बारह तीन में होंगे। एग्जामिनेशन वगैरह का अभी दिया हुआ नहीं है, ये इसलिए नहीं दिया हुआ है दोस्तों क्योंकि आपका जो 2019 वाला एलडीसी है उसका प्रोसीजर चल रहा है, ठीक है। चलो उसके बारे में भी मैं आपसे चर्चा कर लेता हूँ। देखिए अभी लेटेस्ट एक लेटर आया था दोस्तों, सभी ये आपका फोर्स हेडक्वार्टर की तरफ से आया था, ठीक है, फोर्स हेडक्वार्टर की तरफ से आया था सभी ट्रेनिंग सेंटर्स के लिए, सभी टीआरजी के लिए आया था। और उसमें पूछा गया था कि आपके यहाँ पे कितने बंदों का एग्ज़ाम कराने का इस समय फैसिलिटी अवेलेबल है, तो वो पूछा गया है कि आप कितने बंदों का एग्ज़ाम करा सकते हैं, सभी टीआरजी से पूछा गया था। तो आप निश्चिंत हो जाइए, मेरे विचार से फरवरी में आपका एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। अभी चूँकि या ये थोड़ी सी और दिक्कत हो गई है, जो कोविड नाइन्टीन का एक नया स्ट्रेन आ गया है तो उसकी वजह से थोड़ी दिक्कत हो सकती है, वरना मेरे विचार से आप तैयारी में लग जाइए, फरवरी में आपका एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है।
तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों। तो आगे इसमें दिया हुआ है ये चांस वगैरह की तीन चांस आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आप तैयारी में दोस्तों जुट जाइए बिल्कुल ज़ोर शोर से, मैं जल्दी आपको एक वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। ये आपके एड्रेस वगैरह दिए हुए हैं, ये देख लीजिएगा। और ये फॉर्म आपको फिल करके भेजना, बहुत ही अच्छे से दोस्तों इसको फॉर्म को फिल कीजिएगा, ठीक है। ध्यान से इसको फिल करना है। उसके बाद ये आपका सर्टिफिकेट वगैरह दिए हुए हैं कि मैंने मतलब किसी उसमें दोषी नहीं हूँ मैं, इस तरीके के ये प्रश्नावली होती है। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो, ठीक है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए दोस्तों। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आपको एलडीसी जो एग्ज़ाम है, एलडीसी एग्ज़ाम 2019, उसकी भी तैयारी ज़ोर शोर से करनी है। और एलडीसी एग्ज़ाम जो है 2020, इसकी भी जो इसमें है 690 वैकेंसी और इसमें है 1314 वैकेंसी, तो दोनों के लिए जुट जाइए दोस्तों, ठीक है। एक डिटेल्ड वीडियो एक डिटेल्ड वीडियो मैं जल्दी लेके आऊँगा आपके लिए, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं, क्या-क्या है उस कोर्स में, ठीक है। ये सभी बात हम करेंगे। रीजनिंग, मैथ्स, आपका जीएस, करंट अफेयर्स और साथ में CISF act and rule और इंग्लिश, इन सभी की तैयारी। और इसके बाद सभी की पीडीएफ और इसके बाद जो है सभी एक टेस्ट सीरीज हम लगाएंगे, ठीक है। ये सभी कुछ होने वाला है हमारे कोर्स में, ठीक है। तो इसकी एक डिटेल्ड वीडियो मैं लेके आऊँगा, कितनी वीडियोज़ होंगी, कैसे कैसे होगा, उसके बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों प्लीज़ मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए आप उन सभी भाइयों में जो अभी सिपाही के पद पर तैनात है और जिनका सपना है कि वो ओपन की बजाय एलडीसी एग्ज़ाम दे करके एएसआई के पद पर तैनात हों, ठीक है। बहुत ही अच्छा मौका है दोस्तों, आप एएसआई बन सकते हैं जो एसएससी से नहीं बन पाए थे। तो अभी आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और बिल्कुल आग लगा दीजिए दोस्तों, मन में आग लगा लीजिए कि भाई मेरे को ये वैकेंसी, मेरे को ये जो है मौका छोड़ना नहीं है और मैं बिल्कुल संदीप चौधरी आपके साथ हूँ। आपको एक एक चीज़ मैं समझाने के लिए, एक एक चीज़ कराने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। तो ओके दोस्तों, जय हिंद।